उपस्थित भारत के भावी प्रधानमंत्री बड़े भाई आदरणीय राहुल गांधी जी, ये समस्तीपुर की धरती है। सबसे पहले हम कर्पूरी ठाकुर जी का नमन करते हैं और आप सब लोगों को विश्वास दिलाते हैं कि कर्पूरी ठाकुर जी ने जो लड़ाई की शुरुआत की थी, जो सामाजिक न्याय की लड़ाई को शुरुआत की थी, उस लड़ाई को हम लोग मुकाम तक पहुंचाने का काम करेंगे। आप लोग सब लोग जानते हैं कि ये चुनाव है, लेकिन एक बात समझने की जरूरत है, ये अब तक का देश का सबसे महत्वपूर्ण चुनाव होने जा रहा है। ये चुनाव केवल एक व्यक्ति विशेष को जिताने का चुनाव नहीं है, किसी पार्टी को जिताने का चुनाव नहीं है, ये चुनाव किसी गठबंधन को जिताने का चुनाव नहीं है, बल्कि ये चुनाव देश को बचाने का है, देश के संविधान को बचाने का है, आरक्षण को बचाने का है और लालू जी को न्याय दिलाने का चुनाव है। आप लोग सब लोग जानते हैं कि इस महत्वपूर्ण चुनाव में लालू जी, आप सबों के नेता, उनको इस चुनाव से दूर रखा गया है, रांची में बंद कर करके रखा गया है। आप लोग सब लोग जानते हैं कि लालू जी के साथ अन्याय हो रहा है। आप सब लोगों को हम पहले भी बता चुके हैं कि 10 दिन पहले हम रांची गए थे अपने पिता से मुलाकात करने। हमारे पिता बीमार हैं, अस्पताल में हैं और आप लोग सब लोग जानते हैं कि हमको हमारे बीमार पिता से मिलने नहीं दिया गया। हम जनता की अदालत में आए हैं। जनता की अदालत सबसे बड़ी अदालत होती है। जनता की अदालत में ना तो तारीख तय होता है, ना तो सुनवाई होता है, सीधा फैसला होता है, सीधे न्याय होता है। जितने भाई लोग हैं, हम आपसे पूछते हैं कि एक बीमार पिता से उनके बेटे को मिलने देना चाहिए था कि नहीं देना चाहिए था? हाथ उठा करके बताइए, मिलने देना चाहिए था कि नहीं देना चाहिए था? लेकिन हमें नहीं मिलने दिया गया। कोई नहीं, इस दर्द को भी हम लोग जो है दबा लेंगे, सह लेंगे। लेकिन जब हमको हमारे पिता से मुलाकात नहीं करने दिया गया तो उसी प्रशासन के जो डॉक्टर हैं, जो लालू जी का इलाज कर रहे हैं, जब हमको मेरे पिता से नहीं मिलने दिया गया तो हम सोचे कम से कम डॉक्टर से ही बात कर लेंगे, डॉक्टर से जान लेंगे कि हमारे पिता के सेहत में कुछ सुधार हुआ है कि नहीं हुआ। लेकिन ये जान करके अफसोस होगा कि उसी प्रशासन का डॉक्टर ये कहता है कि लालू जी को इलाज कराना है, टेस्ट कराना है, और एक हफ्ते से डॉक्टर जो है गिड़गिड़ा रहे हैं कि लालू जी को एक कमरे में से दूसरे कमरे ले जाने दिया जाए ताकि वहां मशीन है, फैसिलिटीज है, ताकि इलाज हो सके। लेकिन वहां की प्रशासन जो है मना करती है कि लालू जी का इलाज नहीं होने देना चाहिए। यह पूरी तरीके से अमानवीय व्यवहार लालू जी के साथ किया जा रहा है।
और तो और जो बचा कसा कसर था वो भी उतार दिया इन लोगों ने। पूरी तरीके से आपके नेता को दबाने के लिए, झुकाने के लिए, डराने के लिए साजिशों का अंबार लगाया जा रहा है। और जो हफ्ते में तीन दिन जो मुलाकात करने की अनुमति थी, सैटरडे को, शनिवार को, वो भी पलटू चाचा और मोदी जी मिल करके अनुमति नहीं दे रहे। बोलते हैं कि लालू जी से कोई नहीं मिल सकता। खैर कोई बात नहीं, एक बात देखिए, हम आप लोगों के बीच हैं, राहुल जी आप लोगों के बीच हैं, और एक एक वोट अगर लालू जी को न्याय दिलाना है, देश का संविधान बचाना है, देश में जिस प्रकार से संवैधानिक संस्थानों पे खतरा है, आज गरीब और अमीर की लड़ाई है, न्याय और अन्याय की लड़ाई है, देश को बचाने की लड़ाई है। इसलिए अगर देश बचाना चाहते हो, आरक्षण बचाना चाहते हो, तो यहां से एक एक वोट जो है आप अशोक राम जी को पंजे छाप पर वोट देकर के जिताने का काम कीजिए। 2014 में मोदी जी कहते थे, मोदी जी क्या कहते थे, मोदी जी के लोग नारा लगाते थे, हर हर मोदी घर घर मोदी, मम्मी पापा आपकी बार मोदी सरकार। हम लोग उस समय भी कहते थे ये हर हर मोदी घर घर मोदी नहीं, ये बड़बड़ मोदी और गड़बड़ मोदी हैं। इन्होंने बिहार के साथ सौतेला व्यवहार किया, बिहार को ठगने का काम किया। ये लोग मोदी की बात करते हैं, हम कहते हैं हम मोदी की बात नहीं करेंगे, हम मुद्दे की बात करेंगे, हम जनता की बात करेंगे, हम गरीब की बात करेंगे, हम नौजवान की बात करेंगे, हम देश बचाने की बात करेंगे, हम भाईचारे की बात करेंगे। आज कहीं ना कहीं से आप देखिएगा पूरी तरीके से कोई भी काम मोदी जी ने किया हो तो बता दो। पंद्रह पंद्रह लाख हर एक के खाते में, दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देने की बात कही, किसानों की आय दोगुनी करने की बात कही, किसानों का कर्ज माफी करने की बात कही। ये लोग बिहार को कहते थे बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देंगे, विशेष पैकेज देंगे, लेकिन मोदी जी पिछला चुनाव में चाय वाला थे। हमने आज तक गूगल किया, हर जगह ढूंढा, यहाँ इतने सारे लोग अगर बता दो, अगर मोदी जी को चाय बेचते हुए स्टेशन पे किसी ने फोटो देखा है कि नहीं देखा है? कोई देखा है? मीडिया के लोग हैं, हमको दिला दो वो फोटो, तब हम जाकर के मानेंगे कि मोदी जी चाय बेचते थे। लेकिन चाय नहीं बेचते थे। मोदी जी की पूरी राजनीति दिखावटी, बनावटी और मिलावटी है। मोदी जी जो है झूठ बोलने के फैक्ट्री है, फैक्ट्री। मैन्युफैक्चरर भी वही है, होलसेलर और रिटेलर भी वही है। तो आप लोग देखिए, आप बोलते हैं मोदी जी कि हम चौकीदार हैं, चौकीदार। तो आप एक बात समझ लो मोदी जी, अगर आप अपने आप को चौकीदार कहते हो तो देश और बिहार की जनता थानेदार है, थानेदार। आपने जो गलती की है थानेदार छोड़ेगा नहीं। नोटबंदी में आपने पूरा देश का पैसा बैंक में ठुसवा दिया, डलवा दिया, और बैंक में पैसा जितना जमा हुआ, आश्चर्य की बात है कि मोदी जी के ही बिरादरी के लोग, ललित मोदी, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, पूरा देश का पैसा, बैंक का पैसा लेकर के विदेश चला गया। इसलिए मोदी जी के कथनी और करनी में अंतर है। और पलटू चाचा के बारे में हम क्या बोले, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमारे चाचा ने ठगा नहीं। आप लोग बचपन में एक मूवी देखा था मैंने, चाची 420, अभी देख रहे चाचा 420। चार साल में चार सरकार जिस राज्य में है उस राज्य में विकास संभव है क्या? तो आप देखिए नीतीश जी ने क्या काम किया, शराबबंदी कराई, केवल कागजों पे बंद कराई है। हम कहते हैं कि पूरे भारत में नशा मुक्ति होनी चाहिए, लोगों को जागरूक करने की जरूरत है, लेकिन हाथ उठा के बताना शराब चालू है कि बंद है, चालू है कि बंद है? होम डिलीवरी हो रहा है, होम डिलीवरी दो सौ रुपए का बोतल पंद्रह सौ में मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? तो दो सौ और पंद्रह सौ में अंतर तेरह सौ रुपए का है। ये तेरह सौ रुपए चाचा जी के पॉकेट में जा रहा है, पॉकेट में जा रहा है। हमारा गरीब तार के पेड़ पे चढ़ जाए, महुआ बटोरे लगे तो उसको जेल, और अमीर सब डेली चाप करके पी रहा है तो उसको कुछ नहीं हो रहा है। हमको तो तरस बिहार पुलिस पे आती है। बिहार पुलिस का क्या काम होना चाहिए? अपराधियों को पकड़ना, मर्डरर्स को पकड़ना, रेपिस्ट को पकड़ना, चोरों को पकड़ना। तो बिहार का पुलिस ढूंढने चल रहा कि कौन शराब पिया, कौन शराब पिया, कौन शराब पिया। तो बताओ अपराध बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो हम देखो ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन हम राहुल जी को दिल से धन्यवाद देते हैं कि आपने जिस प्रकार से न्याय योजना को आपने लाने का काम किया है, हमारी महागठबंधन की सरकार सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय भी गरीबों के साथ करने का काम करेगी। और न्याय योजना में मिनिमम गारंटी है जो बारह हजार लोग, बारह हजार रुपए हर एक परिवार को मिलना ही होगा। यानी देश में ऐसा कोई परिवार नहीं होगा जो बारह हजार के नीचे कमाता होगा। और इससे सबसे ज्यादा लाभ बिहार के लोगों को होने जा रहा है। और बिहार में भी पिछड़े समाज के, अति पिछड़े समाज के, दलित और महादलित समाज के लोगों को यह फायदा होने जा रहा है। इसलिए हम इसका पुरजोर समर्थन करते हैं। देख लो, मोदी जी के कथनी और करनी में अंतर है, लेकिन राहुल जी ने जो वादा किया था तीन राज्यों में जीतने के बाद दस दिन का समय मांगा था, लेकिन दो दिन में ही किसानों का कर्ज माफ करने का काम किया कांग्रेस की सरकार ने। हम लोग जो कहेंगे वो करेंगे, इसलिए देश को झूठ बोलने वाला प्रधानमंत्री नहीं चाहिए। बताइए, किसान रेंगते रेंगते प्रधानमंत्री के पास गया मिलने, अपनी समस्या को सुनाने, लेकिन प्रधानमंत्री ने डंडे चलवाए। प्रधानमंत्री के पास समय नहीं था मोदी जी के पास कि किसान से मिल सके, लेकिन प्रधानमंत्री जी के पास जरूर समय था कि प्रियंका चोपड़ा की शादी में जाकर के वहां शिरकत करें। तो हमें प्रधानमंत्री ऐसा नहीं चाहिए जो अमीरों का हो, कुछ घराने का हो। हमें प्रधानमंत्री चाहिए राहुल जी जैसा चाहिए जो गरीब की बात करता हो। और आप बात बीजेपी के लोग, आरएसएस के लोगों का देश की आजादी में कोई कुर्बानी नहीं रहा, लेकिन कांग्रेस पार्टी का दो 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 इनके राहुल जी के परिवार ने शहादत देने का काम किया है। इंदिरा जी और राजीव गांधी ने देश के लिए मंड मिटने का काम किया है। यही इंदिरा जी के समय में पाकिस्तान के दो टुकड़े करने का काम किया था, बांग्लादेश बनाया था, पाकिस्तानी सेना को समर्पण सरेंडर कराने का काम किया था। इसलिए ये बीजेपी का लोग हम लोगों को सर्टिफिकेट ना बांटे देशभक्ति का। हम लोग जब भाईचारे की बात करते हैं, मुद्दे की बात करते हैं, गरीब की बात करते हैं, गंगा जमुना तहजीब की बात करते हैं, तो ये इनका नेता है वो गिरिराज सिंह है। गिरिराज सिंह नहीं, विषराज सिंह है। विष फेंकने का काम करते हैं विषराज सिंह। वो कहते हैं कि हम लोग को पाकिस्तान भेज देंगे। अरे ये गिरिराज सिंह के बाप का देश है जो हम लोग को पाकिस्तान भेजेगा। तो ज्यादा कुछ हम नहीं कहेंगे। राहुल गांधी जी का टेक्निकल प्लेन में खराबी थी, इसलिए आने में देरी हो गई, आगे और जगह भी कार्यक्रम है। लेकिन आप लोग होशियार हो, आप लोग जानते हो आप लोगों को क्या करना है। इसलिए जो महामिलावटी कह रहे हैं गठबंधन को, वो पहले डीएनए का गाली देते थे, उनका डीएनए मैच हो गया। पलटू चाचा हमारे बोलते थे बीजेपी का मतलब है बड़का झूठा पार्टी। आज सृजन डर से, सृजन घोटाले के डर से और लालच से बीजेपी में पलटी मारने का काम किया है। तो देखिए, आखिर आखिर में जब मेरे पिताजी को जेल भेजा जा रहा था तो हम उनके साथ थे, हम निराश थे, दुखी थे। लेकिन लालू जी ने एक बात कहा, बेटा निराश हो गए, दुखी हो गए तो सीधे अपने मालिकों के बीच चले जाना। हम अपने मालिकों के बीच, आप लोगों के बीच आए हैं और पूरा मुझे विश्वास है कि आप लोग न्याय करने का काम कीजिएगा। तो मेरे साथ नारा लगाओगे? दोनों हाथ उठा करके लगाइएगा।
हम बोलेंगे भाजपा भगाओ, तो आप सब बोलना देश बचाओ, दोनों हाथ उठा करके। अरे खाना खाए हैं ना, तो दम हाथ बुलंदी से बोलना है। मोदी जी दाल छीन लिए थाली में से, थाली में दाल चाहिए तो राहुल गांधी जी को प्रधानमंत्री बनाना होगा और नारा लगाना होगा। इसलिए हम कहते हैं भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ। हम कहते हैं कि मोदी जी अगर दोबारा सत्ता में आ जाएंगे तो सरकारी नौकरियों को खत्म कर देंगे, प्राइवेट के हाथों में दे देंगे। तो प्राइवेट में कोई आरक्षण नहीं है। और मेरा मानना है कि पिछड़ों को, दलितों को रोजगार तभी मिलेगा, तभी मिलेगा जब आरक्षण बढ़ेगा। इसलिए मेरे साथ नारा लगाना, हम बोलेंगे बेरोजगारी हटाओ, आप बोलना आरक्षण बढ़ाओ। बेरोजगारी हटाओ, बेरोजगारी हटाओ, बेरोजगारी हटाओ। एगो पलटू चाचा के लिए बोलिएगा, लेकिन जोरदार होना चाहिए, मजबूती के साथ होना चाहिए, पक्का। हम बोलेंगे पलटू चाचा भगाओ, आप बोलिएगा बिहार बचाओ, ठीक है? दोनों हाथ उठा के, पलटू चाचा भगाओ, पलटू चाचा भगाओ, पलटू चाचा भगाओ।